दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 20 × 50 हाउस प्लान के। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्क्राइब करने वाले हैं। मैंने जो थंबनेल क्रिएट किया है वो 20 × 50 का क्रिएट किया है और इस मॉडल में आपको ग्राउंड फ्लोर पर एक ऑफिस, लेट एंड बाथ और किचन मिलता है। साथ साथ एक बड़ा सा हॉल मिलता है जिसमें आप और कोचिंग वगैरह डाल सकते हैं। ये जो मकान क्रिएट किया गया है as a business purpose and a rent purpose के या फैमिली पर्पज़ के अकॉर्डिंग क्रिएट किया गया है। क्योंकि 20 × 50 का जो जगह होता है काफ़ी पर्याप्त होता है। 1000 स्क्वायर फीट एरिया में मैंने मकान डिजाइन किया है। ग्राउंड फ्लोर पर आप कोचिंग के लिए मैंने एक ऑफिस वगैरह, एक हॉल वगैरह क्रिएट किया है। साथ साथ फर्स्ट फ्लोर पर मैंने रहने की व्यवस्था फैमिली के लिए क्रिएट किया है, जहाँ पर आपको 2 बेडरूम, लेट एंड बाथ, स्टेयर्स, बड़ा सा लिविंग हॉल और एक फ्रंट में जगह देखने को मिलती है। ये पूरा डिजाइन मैं आपको डिस्कस करूँगा। 3 बेडरूम मिलते हैं आपको लास्ट फ्लोर पर, मतलब 3 फ्लोर यहाँ पर मैंने क्रिएट किए हैं। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप, तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और स्मॉल हाउस प्लान। अगर आपने अभी तक स्मॉल हाउस प्लान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे मैंने आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों स्मॉल हाउस प्लान पर मैं लगातार वीडियो डालता रहता हूँ, तो आप वहाँ पर विजिट जरूर करें। और मैं काफ़ी दिनों बाद लाइव वीडियो बना रहा हूँ, तो आप लोग सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करें। और चलो जो मॉडल है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मॉडल है जो आपको मैं डिस्कस करने वाला हूँ। पूरा देखिएगा, मैंने कॉलम पर क्रिएट किया है और सारी डिज़ाइन क्रिएट की है। पूरा मैं आप डिस्कस करने वाला हूँ। मैक्सिमम जूम करके आपको दिखा देता हूँ, जिससे आपको रियलिस्टिक व्यू मिले। मैंने यहाँ पेंट वगैरह नहीं किया है, बिल्कुल नॉर्मल सा वाइट कलर का ही रखा है। अगर हम इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है जो मैंने क्रिएट किया है। मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ। तो ये देखिएगा इसका ग्राउंड फ्लोर, ये इसका मेन डोर है, ये ऑफिस का है जिसमें ऑफिस में मैंने ग्लास डोर और एक बड़ा सा विंडो दिया है। तो ये जो मैंने मेन डोर क्रिएट किया है दोस्तों, रोड से 3 से 3.5 फीट अंदर क्रिएट किया है। इसका कारण ये है, अगर आप फोर व्हीलर पार्क करते हैं, car parking की व्यवस्था मैंने रखी है, तो आपको पर्याप्त जगह, स्लोप मिल जाए, जगह मिल जाए, इससे आपकी car parking आसानी से हो सके। इसलिए मैंने 3 फीट का यहाँ पर अंदर से इसे मेन डोर दिया है। और ये ऑफिस है, ये देखिएगा। अब जैसे मेन डोर से आप एंट्री करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल ऑफिस से, अगर ऑफिस में आपको एंट्री करनी है तो आप स्टार्टिंग से भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पर डोर दिया है, यहाँ से डायरेक्ट करें। और ये विंडो है, जैसे आप यहाँ से जाते हैं तो आपको सबसे पहले मिल जाता है ये देखिएगा स्टेयर्स, और उसी के नीचे car parking की व्यवस्था। ये पूरा लगभग अगर टोटल की बात करें तो 20 फीट है, जिसमें आपका 3 फीट एक्स्ट्रा मैंने जो अंदर से डोर निकाला है तो 17 फीट जगह आपका अंदर बचता है। और 3 फीट का स्टेयर्स मैंने यहाँ पर क्रिएट किया है चौड़ाई में। ऑफिस की बात करें तो जैसे मेन डोर से एंट्री करते हैं, ये आपका ऑफिस है, यहाँ पर टेबल वगैरह आप नहीं रख सकते। पूरा डिजाइन मैंने पर्पस किया है। उसके जस्ट पीछे एक बड़ा सा लेट एंड बाथ है। ये जो ऑफिस है लगभग 10 बाई 14, सॉरी 11 बाई 14 फीट का ऑफिस मैंने क्रिएट किया है। और उसी के जस्ट पीछे 6 बाई 11 फीट का लेट एंड बाथ क्रिएट किया है। अगर आप दोस्तों अपना ऑफिस के पीछे जस्ट लेट एंड बाथ और किचन भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके पीछे मैंने हॉल क्रिएट किया और इस हॉल में मैंने कोचिंग की, जैसा कि आपको बताया था, ये पूरा डिजाइन किया कोचिंग के पर्पज़ से। यहाँ पर देखिए आप टेबल वगैरह, कंप्यूटर वगैरह आप अपने रख सकते हैं अगर कंप्यूटर सेंटर ओपन करना चाहते हैं। और पीछे बड़ा सा एक बोर्ड मैंने दिया है, बोर्ड आप देख पा रहे होंगे बड़ा सा। और यहाँ पर एक अगर आप पढ़ाने की व्यवस्था करना चाहते हैं तो ऊंचाई के लिए मैंने एक चबूतरा टाइप का क्रिएट किया है। तो ये देखिएगा पूरा हॉल पीछे आपका रहने वाला है, आगे आपका ऑफिस, लेट एंड बाथ। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात होगी। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। और ये मैंने ऑलरेडी आपको पहले से बताया था, ये 3 साइड क्लोज्ड है, तो ये तो ग्राउंड फ्लोर हो गया। अब बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये फर्स्ट फ्लोर स्टेयर्स के माध्यम से जैसे आप ऊपर आते हैं तो आपको जो पीछे का एरिया था जो मैंने क्रिएट किया था, तो वहाँ पर मैंने एक बड़ा सा किचन, एक बड़ा सा बेडरूम क्रिएट किया। बाद बाकी कुछ भी क्रिएट नहीं किया उतने बड़े से एरिया में। और इसके बाद ये लिविंग हॉल टाइप का लिविंग एरिया क्रिएट किया बड़ा सा। और जो फ्रंट का आपका डिज़ाइन था ऑफिस और लेट एंड बाथ, वो सेम टू सेम मैंने रखा है, बिल्कुल वही। देखिए वही ऑफिस यहाँ पर ये लगे, लेकिन एज आ ऑफिस नहीं, एज आ बेडरूम वर्क करेगा। साथ साथ ये लेट एंड बाथ आपका वहाँ पर कंबाइंड हो जाता है। लेट एंड बाथ मैंने यही पूरा यूज किया है। अब इसके बाद ये फ्रंट में रेलिंग क्रिएट कर दी है, लगभग 2.5 फीट के आगे से बढ़ाकर रेलिंग। और तो ये पूरा एरिया आपको ऊपर अगर बात करें तो 2 बेडरूम बड़े से, एक बड़ा सा किचन और एक बड़ा सा आपका लेट एंड बाथ का एरिया यहाँ पर कवर्ड हो जाता है। और ये बड़ा सा लिविंग हॉल बड़ा सा आपको मिल जाता है। तो ये ग्राउंड फ्लोर के बाद फर्स्ट फ्लोर का डिजाइन है जो मैंने क्रिएट किया, जिसमें 2 बेडरूम, लेट एंड बाथ और साथ साथ बड़ा सा किचन देखने को मिलता है। लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर अगर आप जैसे जाते हैं तो ये दोस्तों लास्ट फ्लोर है। यहाँ पर मैंने दोस्तों ये देखिएगा 3 बेडरूम क्रिएट किए हैं, सॉरी 2 बेडरूम क्रिएट किए हैं और एक बड़ा सा आगे का जो एरिया था वो ओपन रखा है। आपका एक बालकनी टाइप का बड़ा सा बालकनी आप क्रिएट कर सकते हैं। जो ऑफिस था उसे मैंने रिमूव कर दिया है, लेट एंड बाथ वही रखा है। अब जो यहाँ पर लिविंग एरिया था वहाँ पर एक बेडरूम और पीछे वाला बेडरूम और किचन सेम रखा है। बीच में आपका एक पूजा घर क्रिएट कर दिया है, लेट एंड बाथ आपका ये क्रिएट है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ग्राउंड फ्लोर पर आपको एक ऑफिस लेट वगैरह मिलता है और ये पूरा एरिया आपको ऊपर मिल जाता है लास्ट फ्लोर पर, और यह रेलिंग मिल जाती है। और लास्ट में मैंने ये छत बना दी है और छत बनाने के बाद ये रेलिंग पूरा लगा दिया और साथ साथ स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी क्रिएट कर दी है। तो ये पूरा मॉडल जो आपके सामने मैंने डिस्कस किया 20 × 50 में विथ मैंने क्रिएट किया with car parking as a business purpose और रेंट या फैमिली पर्पज़ से क्रिएट किया है। तो मॉडल कैसा लगा ज़रूर बताएं। बहुत ही सिंपल मॉडल मैंने क्रिएट किया है, लो बजट क्रिएट किया है, जिससे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना मिले, क्योंकि लोग जब भी घर बनवाते हैं तो लो बजट का ही ख्याल रखते हैं, क्योंकि जो मीडियम क्लास के लोग होते हैं, तो ये उन्हीं के अकॉर्डिंग मैंने घर क्रिएट किया as a business, as a family purpose से। तो ये वीडियो आपको जैसा भी लगा हुआ तो आप हमें कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Small house plan channel को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार अपडेटेड वीडियो मिलते हैं। और मैं लाइव अप ज़्यादातर लाइव आपको आता रहूँगा, तो कोई भी कमेंट है, मैं संडे में आपको दोस्तों एक लाइव डेमो दिया करूँगा। लाइव आकर मैं आपसे जो भी आपके डाउट्स हुआ करेंगे वो मैं क्लियर किया करूँगा और आपसे रूबरू होकर आपकी जो समस्याएं हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको सॉर्ट आउट करूँगा जितना हो सकेगा। तो इस वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.